हाँ तो मित्रों, आप आए हैं इस वीडियो पे ये पता लगाने कि ये brokerage फर्म जो हैं उन्हें खोलने में कितना पैसा आखिर लगाना पड़ता है आपको। Zerodha, Groww, Upstox, Angel Broking ये आखिर कैसे बने और हम अगर इनके जैसा बनना चाहें तो कितना ज्यादा investment हमें करना पड़ेगा। और आपको जान के बड़ी हैरानी होगी, जितना आप सोच रहे हैं उससे भी कम, जो कि हम देख रहे हैं 2018 के बाद काफी तेजी से ग्रोथ देखने को मिली Discount Brokerage फर्म्स के अंदर। इस वीडियो में साथ साथ मैं Zerodha की कहानी को भी कंटिन्यू करूंगा, जिससे आपको मदद मिलेगी कि उन्होंने कैसे ये चालू किया था और आप कैसे चालू कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर नए आए हो इस चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन जरूर से दबा दो। ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे हम वीडियो लाते रहते हैं। सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि आखिर करना क्या होगा Discount Brokerage फर्म चालू करने के लिए। अब देखो, दो तरीके की टर्म्स होती हैं, stock broker और sub broker, क्योंकि एक brokerage फर्म खोलने से पहले इन दोनों को समझना बहुत जरूरी है। Stock broker वो बंदा होता है जो इन्वेस्टर और स्टॉक एक्सचेंज के बीच में खड़ा हुआ होता है, यानी इन्वेस्टर का ट्रांजेक्शन वो स्टॉक एक्सचेंज तक पहुंचाएगा और स्टॉक एक्सचेंज की इंफॉर्मेशन वो इन्वेस्टर तक पहुंचाएगा। ये मिडल मैन की तरह काम करता है। और sub broker जो होता है वो stock broker और इन्वेस्टर के बीच का मिडल मैन होता है। अब हम जैसे कि जानते हैं कि दो स्टॉक एक्सचेंजेस लिस्टेड हैं, एनएसई और बीएसई, और जहां पर जो स्टॉक ब्रोकर्स होते हैं जैसे कि angel broking, HDFC securities, ICICI direct, Sharekhan, तो ये stock broker हो गए। Sub broker इनके और इन्वेस्टर के बीच का मिडल मैन होता है। और Zerodha एक stock broker है, तो आपकी जो पहली कॉस्ट है वो इसी से निकल के आ जाती है, यानी brokerage के लिए आपको Fees देनी पड़ती है। लेकिन सवाल आता है कितनी। अगर हम Zerodha का एग्जांपल लें तो नितिन कामत जो थे इसके फाउंडर, वो sub broker से इन्होंने ये शुरुआत करी थी और इनका आइडिया ये था कि लो brokerage के साथ कमीशन रिड्यूस करके वो कस्टमर यानी इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करेंगे अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। और ये वो हमेशा कहते हैं कि हमने कभी भी मार्केटिंग नहीं की और ये एक बूटस्ट्रैप Startup है जो अपना ही पैसा इन्वेस्ट करते चले गए अपनी ही कंपनी में, क्योंकि इनका गोल था एक कम्युनिटी बनाना इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स की, ना कि क्लाइंट्स और कस्टमर और इन्वेस्टर को अप्रोच करके उनको अपने प्लेटफॉर्म पे बनाना, जिससे इनको कॉस्ट भी कम पड़ी। लेकिन अगर इंडिया में sub broker की कॉस्ट निकालें तो वो लगभग आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करना पड़ सकता है पचास हजार से लेकर एक लाख के बीच में, और stock broker को मेंबर बनना पड़ता है बीएसई या एनएसई के अंदर, जिसकी अराउंड कॉस्ट 1.2 लाख से लेकर 10 लाख तक भी जाती है, यहाँ तक कि 20 लाख के ऊपर भी चली जाती है। लेकिन फिर नितिन कामत ने sub broker बनके कैसे ये Zerodha को स्टैब्लिश किया? जैसा कि हम जानते हैं कि वो एक sub broker थे, इसका मतलब वो रजिस्टर्ड थे सेबी के साथ, जिससे वो अपने क्लाइंट्स को मदद करते थे बाय और सेल करने में सिक्योरिटी stock market के अंदर। और sub broker की Fees कम ही होती है। तो अगर पूरी ओवरऑल लाइसेंसिंग की बात करें और रजिस्ट्रेशन मिला के बात करें तो ये पूरी कॉस्ट आपको अराउंड बीस हजार से लेकर डेढ़ लाख तक पड़ सकती है, जहां पर आपके सेबी के रजिस्ट्रेशन और ऊपर आई बटन में मैंने कितने फिनटेक के रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंट होते हैं वो पहले ही बता दिए। और आजकल तो बहुत से बैंक्स भी और एंजल अलोन भी यानी एंजल ब्रोकिंग भी sub broker को अलाउ करती है कि वो अप्लाई कर सकते हैं उनके प्लेटफॉर्म्स पे। अगर हम Zerodha की बात करें तो वो रजिस्टर्ड है सेबी से, और वो मेंबर है NSE, BSE, MCX, SX, NCDEX, जो brokerage फैसिलिटीज प्रोवाइड करती हैं stock market ट्रेडर्स को। तो उन्होंने शुरुआत एज अ sub broker करी थी, जिससे उनकी कॉस्ट में अच्छी खासी बचत हो गई। अगर मैं एग्जांपल लेके चलूं तो sub broker एक फ्रीलांसर की तरह काम करता है, जो एक ऑटोनॉमी के तहत काम करता है और यूटिलाइज करता है उसी ब्रांड नेम को, उनके सॉफ्टवेयर को अपनी sub broker फ्रेंचाइज के लिए। और जो brokerage उसको क्लाइंट से मिलती है वो शेयर कर ली जाती है फ्रेंचाइज और sub broker के बीच। तो आपका बड़ा खर्चा मैंने आपको बता दिया, जो कि है कैपिटल डिपॉजिट स्टॉक एक्सचेंज के लिए। अब आपकी दूसरी कॉस्ट पड़ेगी डेवलपमेंट कॉस्ट, और एक Fintech Startup में डेवलपमेंट कॉस्ट कितनी लगती है उसका वीडियो पहले ही मैंने आई बटन पर बना दिया है। लेकिन अगर Discount Brokerage फर्म की बात करूं तो आपका लगभग खर्चा बीस हजार से लेकर अस्सी हजार तक पड़ सकता है। वैसे zerodha की प्रॉब्लम्स इसी से चालू हुई थी, उनको काफी टेक्निकल इश्यूज और कस्टमर ग्लिचेस का सामना करना पड़ा था अपने शुरुआती फेज के अंदर, और ये लगभग हर स्टॉक ब्रोकिंग कंपनी के साथ हुआ है शुरुआत में। और zerodha था बूटस्ट्रैप्ड। चलो जी, हमें ये भी पता चल गया कि डेवलपमेंट में कितनी कॉस्ट लगेगी, लेकिन हम जो इतनी कॉस्ट लगा रहे हैं क्या इसका रिटर्न हमें मिलेगा और क्या क्या रेवेन्यू सोर्सेज क्या होते हैं brokerage फर्म के। आप सिर्फ सोचते होंगे कि सिर्फ brokerage ही एकमात्र तरीका है brokerage फर्म को कमाने का। और एक और सवाल इससे जहन में आता है, क्या ये सक्सेसफुल हो सकती हैं? क्योंकि आज के कंपटीशन के हिसाब से अगर हम देखें तो पहला आप कमीशन लेते हैं ट्रेड के ऊपर, आपको इंटरेस्ट भी मिलता है कैश बैलेंस रखने का। जो इन्वेस्टर शॉर्ट सेल करते हैं अपनी सिक्योरिटी को, उनसे आप बोरो फीस भी लेते हैं। मार्जिन फीस हो गई जो बोरोअर से मिलती है, account servicing fee, selling annuities, account management fees, IPO participation fee. ये कुछ ऐसे तरीके हैं जहां से brokerage फर्म कमाती है पैसा। चलो जी, हमें ये पता चल गया कि इतना हम पैसा लगाएंगे तो हमारे इनकम स्ट्रीम्स भी बनेंगे और हमारा तीसरा खर्चा चालू होगा वहां से, जो इम्पोर्टेंट खर्चों में से एक होगा, वो है legal basis. Stock brokerage firm को हमेशा लीगली स्ट्रॉन्ग रहना पड़ता है और उसके लिए वो चार्ज करते हैं हाई कंसल्टेंसी फी। आपके पास सबसे पहले तो एक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए सेबी द्वारा। एक बार अगर आपने सर्टिफिकेट ले लिया उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं स्टॉक एक्सचेंजेस के लिए सेबी द्वारा और उससे आपको सर्टिफिकेट मिलेगा अपना यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर। क्या आप जानते हैं कि zerodha, upstox और groww कितना अपना लीगल खर्चे उठाते होंगे? अप्रोक्स आंकड़ा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वैसे तो ये कॉन्फिडेंशियल रहता है, लेकिन अगर मुझे जानकारी मिले तो मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा। हमारा चौथे खर्चों में से एक आता है ट्रेडमार्क और मार्केटिंग का खर्चा। अब वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, और अगर मैं zerodha का एग्जाम्पल लेके चलूं तो उन्होंने मार्केट बिल्कुल भी नहीं किया, लेकिन आज के कंपटीशन के हिसाब से देखें तो आपको मार्केटिंग की सख्त जरूरत है। और जिस तरीके से हेविली इन्वेस्ट करते हैं upstox और groww मार्केटिंग के अंदर, वो यूनिकॉर्न बनने के बाद ही उन्होंने किया, और पहले वो इस्तेमाल करते थे रेफरल प्रोग्राम्स का। वैसे मार्केटिंग के बहुत तरीके मिल जाएंगे आपको, पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे दे दिया है। और अगर अप्रोक्स कॉस्ट निकाल के चलें तो ये आपको शुरुआती पीरियड में पचास हजार से लेकर 2.5 लाख प्लस जा सकती है। इवन आप अगर हेविली मार्केट करें तो ये आंकड़ा पांच लाख तक भी जा सकता है, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप अच्छे से टारगेट ऑडियंस को चूज करेंगे तो ये आंकड़ा जो है वो बीस हजार से भी कम लग सकता है आपका। उसके लिए आपको एडवर्ड्स की मैनेजमेंट को सीखना पड़ता है। अगर उसके ऊपर एक वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। और वैसे मैंने तरीके बहुत बताए हैं आपको फ्री वाले भी, तो उन्हें भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो अगर टोटल खर्चा मान के चलें Zerodha, upstox और groww जैसे प्लेटफॉर्म्स खोलने की, तो वो लगभग आपको पच्चीस हजार से लेकर 6.5 लाख तक पड़ेगी अप्रोक्स। और यहाँ पर मैंने मिनिमम खर्चे जो हैं वो इंक्लूड नहीं किए, जैसे कि एम्प्लॉय हो गए और आपकी मेंटेनेंस कॉस्ट हो गई। अगर आप उन्हें ऐड करके चलते हैं तो ये आंकड़ा 10 लाख तक जा सकता है आपके शुरुआती टाइम पे। लेकिन खैर इतना नहीं लगता brokerage फर्म की अगर हम बात करें तो मेनली खर्चा होता है आपका रजिस्ट्रेशन और एम्प्लॉय की दिक्कत तो मैंने पहले ही अपनी वीडियो में बता दी है। आप इंटर्न्स को हायर कर सकते हैं या फ्रीलांस से मदद ले सकते हैं। तो अगर एक बेसिक फीचर के साथ एक अच्छा ऐप बनाने आप जाएंगे तो आपको अराउंड मिनिमम 2 लैक्स तो लगेंगे ही लगेंगे विदाउट मार्केटिंग। वैसे लेफ्ट वाली वीडियो में आपके तीन प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन है, उसे चेकआउट करना भूलना मत। और राइट वाली वीडियो में आपको कुछ Fintech ideas भी मिल जाएंगे स्टॉक ब्रोकिंग के अलावा। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।